Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग की स्टडीज भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो दोस्तों एक और बेहतरीन रिवीजन वीडियो आपके लिए मैं लेकर आ गया हूं आज के दिन, और हमें आज पढ़ना है नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस का एक बेहतरीन चैप्टर का रिवीजन, जिसका नाम है क्या, यूजफुल एंड हार्मफुल माइक्रोब। जी हाँ दोस्तों, आप जानते होंगे हमने आप सभी के लिए साइंस और मैथ सब्जेक्ट का आरसीसी यानी रिवीजन क्रैश कोर्स जो है वो लॉन्च किया हुआ है, ताकि आपके मिड टर्म एग्जाम्स में हम आपको रिवाइज कराने में हेल्प कर सके। वैसे तो आप जानते हैं कि हमने पूरे स्टैंडर्ड के लिए हर subject wise, lecture wise videos upload करके ऑलरेडी इस चैनल के ऊपर रखा हुआ है, जो कि आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। आप जब चाहे उसको ओपन करके देख सकते हो। कोई भी चैप्टर पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, तो बस यूट्यूब पे सर्च करो, हमारे वीडियोस आपको देखने मिल जाएंगे। तो अच्छी तरीके से वीडियोस देखते रहो, कंसेप्ट क्लियर करते रहो और पढ़ाई करके अच्छे मार्क्स लेकर आते रहो। तो चलिए आज एक और रिवीजन करना है, बाकी सेवेंथ और एट्थ के लिए भी कंटिन्यूस वीडियोस आ रहा है, आप देख सकते हो। पिछले कुछ दिनों में हम लगातार आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, बिल्कुल जोरों शोरों से काम चालू है आप सभी को रिवीजन कराने के लिए, ठीक है ना। तो आप लोग भी हमारा इसमें साथ देना और अपने दोस्तों को भी शेयर करके बता सकते हो कि यार ऑलरेडी सब चीज़ पढ़ाने के बाद भी हम आपके लिए रिवीजन कराने के लिए आ रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, ठीक है। चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करेंगे। चैप्टर का नाम देख सकते हो, यूजफुल एंड हार्मफुल माइक्रोब्स। यानी इस चैप्टर में हमें बेसिक तौर पे क्या पढ़ना है, यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ना है। होता क्या है, देखो यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की जब भी हम लोग बात करते हैं, मतलब ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का मतलब आप जानते होंगे सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म जीव हम लोग बोलते हैं हिंदी में, यानी कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो साइज में इतने छोटे होते हैं कि हम लोग को अपने आंखों से देखने पे नहीं दिखाई देते हैं, वो इतने छोटे होते हैं, उसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। अब वो इतने छोटे होते हैं लेकिन वो ऐसे होते हैं जिसके हेल्प से हम या तो कुछ अच्छा कर सकते हैं, हमारे बॉडी में कुछ अच्छा हो सकता है, या तो उसके वजह से कुछ बीमारियां भी हो सकती है। तो जो हमारे लिए अच्छा है, जो हमारे लिए फायदेमंद है, जो हमें ताकत देता है या फिर कुछ अच्छी चीजें हमें मिलती है उससे, तो वो रहेगा यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। एंड कुछ ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी रहेगा, कुछ ऐसे सूक्ष्म जीव रहेंगे, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसको शायद हमारे बॉडी में अगर एक बार अंदर आ गया तो हम बीमार पड़ सकते हैं, उससे कुछ बुरा हो सकता है, तो ऐसे को हम लोग बोलेंगे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो इसको ही डिटेल में हम लोग देखेंगे। और अगेन मैं बोलना चाहूंगा कि ये रिविजन लेक्चर है, तो इसको आप ऐसा मत समझना कि एकदम लेक्चर जैसा पढ़ाऊंगा, मैं बहुत फास्ट जाऊंगा और कोशिश करूंगा कि 20-25 मिनट के अंदर ये पूरे चैप्टर को मैं रिवाइज करा सकूं, ठीक है। और अगर आपको इस चैप्टर का डिटेल में देखना है तो वीडियोस ऑलरेडी प्रेजेंट है, बस सर्च करो यूट्यूब पे मिल जाएगा, या तो हमने प्लेलिस्ट भी बना रखा है, आपको वहां से देखने में आसानी हो जाएगी। चलिए शुरुआत करेंगे रिवीजन की। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या है। ओके, पहला टॉपिक यूजफुल माइक्रोब्स। तो यूजफुल माइक्रोब्स बोल लो या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसे मैंने बोला ये कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो बेसिक तौर पे क्या होते हैं, it is useful for us, हमारे लिए वो फायदेमंद है, ठीक है ना, हमारे लिए फायदेमंद है। And it does not cause any disease, कोई भी डिसीज कॉज नहीं कर रहे हैं। अब इसके एग्जांपल्स क्या क्या हो जाएंगे मैं आपको बताना चाहूंगा। जैसे एग्जाम्पल्स होते हैं लैक्टोबैसिलाई, ईस्ट हो गया, स्ट्रेप्टोमाइसिस हो गया, एस्परजिलस नाइगर हो गया, राइजोबियम हो गया, ठीक है ना, एंटीबायोटिक्स हो गए। तो ये सभी टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की जो मैंने अभी बात की एग्जांपल के तौर पे, ये सभी चीज हमारे लिए यूजफुल है और इसीलिए शायद इसको हम यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं और इसीलिए हमें इसको पढ़ना भी जरूरी है, ठीक है। जब भी हम जिक्र करते हैं, आप एक चीज जानते होंगे कि हमारा पूरा शरीर सेल से बना होता है। सेल भी बहुत छोटा ऑर्गेनिज्म है, मतलब ऑर्गेनिज्म नहीं है, माफ करना, it is a part of a human body. Cell सबसे छोटा पार्टिकल है जिसको हम लोग अपने आंखों से देख नहीं सकते। लेकिन जब भी हम सेल की बात करते हैं तो सेल से भी कुछ छोटे जीव होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिनकी साइज हो सकती है एक सेल के बराबर हो सकता है, सेल से थोड़ी बड़ी हो, हो सकता है सेल से छोटी हो, ठीक है। तो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है अलग अलग रूप में दुनिया में प्रेजेंट है। आज हम देखेंगे, जैसे ये मेरा ऑफिस है, अगर फॉर एग्जाम्पल बात करूं तो यहाँ पे भी हो सकता है बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स घूम रहे होंगे, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मेरे अंदर होंगे, कुछ कपड़े पे लगे होंगे, कुछ मेरे शरीर के अंदर होंगे, आपके पेट के अंदर होंगे। आप, आप कभी नोटिस किया कि देखो पेट कभी कभी खराब हो जाता है, हम बोलते हैं ना पेट खराब चल रहा है आजकल, ठीक है। तो उसमें भी क्या होता है, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पेट के अंदर आ जाते हैं किसी भी खाने की वजह से या फिर किसी भी चीज के वजह से, तो ये हमें बीमार करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, तो जो हमारे लिए फायदेमंद है, जो हमें अच्छा चीजें देते हैं, हमें बीमार नहीं करते हैं, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हम लोग क्या बोलते हैं, बेसिक तौर पे हम लोग बोलते हैं यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। एग्जाम्पल कोई पूछेगा, सबसे पहले याद रखना लैक्टोबैसिलस, ठीक है, लैक्टोबैसिलाई बोल लो, लैक्टोबैसिलस बोल लो, ये एक ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, एक ऐसा बैक्टीरिया है इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं, क्योंकि देखो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या होता है, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, ये सब क्या होते हैं, ये सभी होते हैं बैक्टीरिया अपना माइक्रो ऑर्गेनिज्म, क्योंकि ये सूक्ष्म जीव है ना, बहुत छोटे होते हैं। तो हमारे शरीर में बैक्टीरिया अगर आ रहा है, वायरस आ रहा है, तो ये सब हमारे लिए क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का जो पहला एग्जांपल मैंने बोला लैक्टोबैसिलस, तो ये हमारे दही में प्रेजेंट होता है। मैं आपको बताना चाहूंगा, हम लोग दही खाते हैं, करेक्ट है। आज ही शायद मैंने सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में दही खाया था थोड़ा सा, ठीक है। तो जो दही होता है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम लोग को दही एकदम व्हाइट कलर का एक लिक्विड दिखाई देगा, दूध से थोड़ा सा डार्क होता है, उसमें कुछ ग्रेन्यूल्स होते हैं, मतलब ऐसा होता है। लेकिन जब हम उसको एक दही के थोड़े से आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, थोड़ा सा टुकड़ा लेके, टुकड़ा नहीं बोल सकते उसको, थोड़ा सा पोर्शन लेके आप माइक्रोस्कोप पे देखो तो दही के अंदर आपको बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स घूमते हुए दिखाई देंगे, और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या है, एक बैक्टीरिया है, और वो बैक्टीरिया का नाम क्या है, लैक्टोबैसिलस। उसको थोड़ा डीप में देखेंगे क्या होता है लैक्टोबैसिलस। लेकिन आगे है ईस्ट, ईस्ट भी एक बैक्टीरिया है, आ, माफ करना, ईस्ट एक फंगस है। ईस्ट क्या है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, लेकिन वो कौन से कैटेगरी का है, फंगस के कैटेगरी का, जो कि हमें बहुत सारी चीजों में हेल्प करता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आप कभी ब्रेड खाया आपने, पाव खाया, पाव आप वड़ा पाव खाते तो वो जो पाव बनता है ना, वो पाव इतना फ्लफी और स्पॉन्जी क्यों होता है, बिकॉज ऑफ द ईस्ट, उसमें ईस्ट डाला जाता है, ठीक है। साथ में स्ट्रेप्टोमाइसिस, ये भी एक एंटीबायोटिक्स है, ठीक है ना। स्ट्रेप्टोमाइसिस कई सारे चीजों में हमें एंटीबॉडीज की जरूरत पड़ती है, तो एंटीबायोटिक, जैसे हम बुखार होता है हमें, हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है, तो डॉक्टर हमें क्या देता है, एंटीबायोटिक्स देता है, करेक्ट है। तो एंटीबायोटिक्स का example Streptomyces, Aspergillus niger, it is also a type of micro organism जो कि सिट्रस एसिड प्रोडक्शन में यूज होता है। ऐसे कई सारे चीजें, राइजोबियम है, एक एक करके डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लैक्टोबैसिलाई, जो एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि write a short note on lactobacilli या फिर write some useful micro organism. So उसमें से याद रखना लैक्टोबैसिलाई इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो तो लैक्टोबैसिलाई है क्या? तो लैक्टोबैसिलाई की जब भी हम लोग बात करते हैं, ये क्या है? It is an anaerobic bacteria. इसका मतलब क्या होता है? लैक्टोबैसिलाई क्या है? एनएरोबिक बैक्टीरिया। इसका मतलब ये है कि ये ऑक्सीजन के बिना भी जिंदा रह सकता है। जैसे हम लोग एग्जांपल के तौर पे क्या बोलते हैं कि दुनिया में कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है बिना ऑक्सीजन का जिंदा नहीं रह सकता। लेकिन मैं आपको बात बोलूं यार, 99% जिंदा नहीं रह सकते, लेकिन कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती, विदाउट ऑक्सीजन भी वो जिंदा रह सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे ये एनएरोबिक बैक्टीरियाज। तो जितने भी एनएरोबिक बैक्टीरियाज होते हैं they can produce energy without oxygen. क्योंकि एक्चुअल में ऑक्सीजन क्यों चाहिए? जैसे मान लो आप ऑक्सीजन ले रहे हो, मैंने ऑक्सीजन लिया, मुंह से लिया, नाक से लिया, जो भी हमारे लंग्स में जा रहा है, तो हम जब ऑक्सीजन लेते हैं तो हमारे अंदर एक प्रोसेस होता है जिससे हमें एनर्जी मिलती है। अगर हम ऑक्सीजन लेना बंद कर देंगे तो वो जो एनर्जी प्रोडक्शन हमारे शरीर के अंदर हो रहा है वो नहीं हो पाएगा। हम लोग बोलते हैं ना कि खाना खाने से एनर्जी मिलती है, लेकिन ये आधा सच है। सिर्फ खाना खाने से एनर्जी नहीं मिलती, खाना के साथ आपको ऑक्सीजन भी लेना पड़ेगा कंटिन्यूस। तभी तो आप कंटिन्यूस हर दिन, चाहे आप सो रहे होंगे चाहे आप जग रहे होंगे, आपका ऑक्सीजन लेना देना चलता रहता है, ऑक्सीजन लेना कार्बन डाइऑक्साइड देना। तो वैसे ही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो उनको भी ऑक्सीजन चाहिए होता है। लेकिन ये जो भाई साहब है, कौन से भाई साहब? लैक्टोबैसिली बैक्टीरिया जो है ना, इसको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, विदाउट ऑक्सीजन भी अपना एनर्जी बना लेगा, और एनर्जी बन रहेगा तो मतलब ये जिंदा रह सकता है। तो इसको बोलते हैं विदाउट ऑक्सीजन रहने वाला बैक्टीरिया। अब ये करता क्या है? जैसे मैंने आपको बताया होगा या फिर आपको पहले पता भी होगा कि जो दही बनती है, दही योगर्ट बोलते हैं, कर्ड बोलते हैं, ये जो दही बनती है वो बनती कैसे? आप क्या करते हो, दूध लेते हो, दूध दूध में क्या करते हो आप, थोड़ा सा दही डालते हो, थोड़ा सा इतना सा दही डालते हो, और वो चार घंटे आठ घंटे के बाद आप देखोगे वो पूरा का पूरा दूध जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, दही में कन्वर्ट हो जाता है। हमारी मम्मी ऐसे ही घर में दही जमाती है। हम हमेशा मार्केट से दही खरीद के नहीं लाते, हम यूजुअली क्या करते हैं, घर के अंदर ही दही जमाते हैं। उसके लिए हमको चाहिए होता है क्या, जितने दही हमको बनाना है उतना दूध चाहिए होता है, उसके अंदर थोड़ा सा हम दही डाल देंगे तो वो क्या हो गया, दही डाला मतलब क्या डाला, उसके अंदर हमने लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया डाल दिया। तो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया गया, उस बैक्टीरिया ने अपने आप को क्या किया, रिप्रोडक्शन किया। रिप्रोडक्शन मतलब एक से दो, दो से चार, रिप्रोडक्शन करते करते पूरे दूध में फैल गए। तो दूध में क्या होता है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि दूध में होता है लैक्टोज। लैक्टोज क्या है, एक शुगर है। लैक्टोज क्या है, दूध में प्रेजेंट होने वाला एक शुगर है, एक केमिकल कंस्टिट्यूएंट है आप बोल सकते हो। तो जो शुगर है, जैसे लैक्टोबैसिलाई आया, इस लैक्टोज को उस लैक्टोबैसिलाई ने कन्वर्ट कर दिया एसिड के अंदर, जिसका नाम है लैक्टिक एसिड। तो lactose gets converted into lactic acid because of the bacteria lactobacilli, ठीक है, इसीलिए शायद उसका नाम लैक्टोबैसिलाई पड़ा है। तो क्या हो गया कि जो लैक्टोज था, जो कि एक शुगर कंस्टिट्यूएंट होता है, वो कन्वर्ट होकर किसमें कन्वर्ट हो गया, लैक्टिक एसिड में। तो आपका दूध में क्या था, लैक्टोज, अब वो बन गया लैक्टिक एसिड, मतलब क्या बन गया आपका दही। इसीलिए दूध जो होता है वो नॉर्मल पियोगे तो आपको मीठा लगता है, शक्कर नहीं भी डालोगे तो भी आपको लगेगा कि मीठा है, ठीक है ना, एकदम मीठा नहीं, शक्कर जैसा नहीं, लेकिन फिर भी मीठा लगता है, मिठास होती है उसके अंदर। क्यों? बिकॉज ऑफ द लैक्टोज, जो कि एक शुगर का कंस्टिट्यूएंट है। लेकिन जब वो दही बन जाता है तो दही हो जाता है एकदम खट्टा।
आप जब भी जब भी दही खाओ तो आपको दही खट्टा लगेगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्या बन जाता है, लैक्टिक एसिड। और आपने बचपन में पढ़ा भी होगा कि एसिड का सबसे मेन आइडेंटिफिकेशन क्या है कि वो खट्टा होता है। इसके लिए नींबू सिट्रिक एसिड खट्टा होता है, ऑक्सैलिक एसिड टमाटर खट्टा होता है, ये सभी चीज, टैमरिंड इमली जिसको बोलते हैं, टार्टरिक एसिड होता है उसमें, वो भी खट्टा होता है, करेक्ट है। तो एसिड्स मेनली क्या होते हैं, खट्टे होते हैं, इसीलिए तो आपका लैक्टोज लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। समझ में आ गया? और यही प्रोसेस को फर्मेंटेशन प्रोसेस बोलते हैं। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है दोस्तों, फर्मेंटेशन प्रोसेस कहा जाता है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। और इसीलिए योगर्ट क्या होता है, सावर होता है, यानी खट्टा टेस्ट में होता है। वैसे ही दूसरी बात करेंगे यूज ऑफ लैक्टोबैसिलाई। ये जो लैक्टोबैसिलाई हमने बात की कि इसका इस्तेमाल हो रहा है दूध को दही बनाने के लिए, बैक्टीरिया है, लेकिन एक्चुअल में इसके यूजेस और भी क्या क्या है, यानी ये जो बैक्टीरिया है लैक्टोबैसिलस माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इसका यूजेस क्या है, क्योंकि हम यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म पढ़ रहे हैं, इसका यूजेस होगा ना अच्छी कारणों में, अच्छे चीजों में इसका यूज होगा। तो ये योगर्ट बनाने के लिए, दही बनाने के लिए, आप जानते हो बहुत सारे ऐसे फैक्ट्री है जो दही बनाते हैं, दही बनाने के लिए, छाछ बनाने के लिए, बटर मिल्क, घी बनाने के लिए, चीज बनाने के लिए आप लोग को ये लैक्टोबैसिलाई का जरूरत पड़ेगा। क्योंकि अगर मान लो कि कोई भी चीज की बात करें, योगर्ट ले लो, बटर मिल्क ले लो, घी ले लो, चीज ले लो, ये बनता कैसे, दूध से बनता है। तो नेचुरली हमारे पास दही अवेलेबल नहीं है, नेचुरली हमारे पास दूध प्रेजेंट है जो हमें गाय, भैंस या फिर जो भी मिल्क प्रोड्यूसिंग एनिमल्स होते हैं वहां से मिलती है। तो हम वो दूध लेते हैं और उस दूध में हम लैक्टोबैसिलाई बैक्टीरिया डालते हैं, जिसके वजह से वो दूध कन्वर्ट होता है दही में, और दही से ही बनता है आप लोग का ये छाछ, बटर मिल्क, चाहे घी हो, चाहे चीज हो, चाहे और भी लस्सी वस्सी जो भी हम लोग एग्जांपल के तौर पे बोलते हैं, ये सब चीज दही से ही बनता है। और दही किससे बनता है, दूध से। किससे बनता है, बिकॉज ऑफ द लैक्टोबैसिलाई. तो याद रखना इस चीज के लिए काम आता है हमें, इसके लिए इसको यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। फिर production of cider, cocoa, pickles, अचार बनाने के लिए, कोकोआ होता है चॉकलेट, सीडार होता है, ये सब बनाने के लिए। फिर it is use for treatment abdominal discomfort. कभी आपने देखा है पेट खराब होता है, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट हो गया, मम्मी बोलती है दही खा ले ठीक हो जाएगा, केले खा ले। तो केले के तो एग्जाम्पल बाद में करेंगे क्योंकि उसमें पोटेशियम होता है, लेकिन दही उसमें क्या होता है, ये यूजफुल हमारे लैक्टोबैसिलाई होते हैं जो हमारे आ, इसको ठीक करते हैं। आपने देखा होगा आ, एक आता है ये क्या बोलते हैं उसको, मार्केट में मिलता है, क्या उसका नाम मेरे को याद नहीं आ रहा है, प्रोबायोटिक ड्रिंक बोलते हैं कि इसको पी लो आप, इतना छोटा सा याकुल्ट, याकुल्ट याद आ गया। याकुल्ट जो होता है वो क्या होता है, हम हमको बोलते हैं वो पीना चाहिए, तो वो प्रोबायोटिक ड्रिंक होता है जिससे आपका पेट जो है, एब्डोमिनल जो है, गट गट्स जिसको बोलते हैं, वो अच्छा होता है। उसमें भी क्या होता है, यही लैक्टोबैसिलाई और साथ में और कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे लिए अच्छे होते हैं। Making of the wines, wines बनाने के लिए उसको फर्मेंटेशन प्रोसेस करने के लिए लैक्टोबैसिलाई डाला जाता है। तो ऐसे बहुत सारे यूजेस है जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप जरूर से इसको ध्यान में रखना। ये कुछ ऐसे चीजें होती है जो आपके मन में रहेगा तो आप अपने ओन वर्ड्स में भी आंसर लिख सकते हो। चलो नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट है आपका राइजोबियम। जैसे मैंने बोला हम यूजफुल बैक्टीरिया के बारे में पढ़ रहे हैं, यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ रहे हैं, तो यूजफुल जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो सिर्फ लैक्टोबैसिलाई नहीं है, लैक्टोबैसिलाई के अलावा एक और है राइजोबियम। तो राइजोबियम एक ऐसा बैक्टीरिया है आप बोल सकते हो जो कि कहां रहता है, living in the root nodules, जो किसी भी प्लांट के, अब किसी भी नहीं, ये प्रेजेंट होता है सिर्फ और सिर्फ लेग्यूमिनस प्लांट।
लेग्यूमिनस प्लांट। लेग्यूमिनस प्लांट का मतलब क्या होता है मैं आपको बताना चाहूंगा कि ऐसे प्लांट जो प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं। लेग्यूमिनस मतलब लेग्यूम्स, जैसे दाल, वटाना, पल्स, ये सब के, चना, ग्राम, ये सब के जो प्लांट होते हैं ये लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं, बिकॉज ये लेग्यूम्स को देते हैं, यानी फ्रूट इसका लेग्यूम्स के तौर पे आता है और जो हम वो फ्रूट खाएंगे तो हमें क्या मिलती है, प्रोटीन मिलती है। जैसे दाल, चना, ये सब चीजें, वटाने, मटर, पी, पाइसम सटाइवम कहते हैं उसको, तो ये सब चीजें। तो लेग्यूमिनस प्लांट के जो रूट्स होते हैं, जड़ें होती है ना, उसके अंदर ये राइजोबिया बैक्टीरिया उसमें रहता है। अब ये क्या करता है, ये सप्लाई करता है nitrates, nitrites and amino acid to that plant. मतलब वो राइजोबियम उसके रूट में है, रूट का काम क्या है, एब्जॉर्प्शन करना पानी को, लेकिन ये जो बैक्टीरिया है वहां पे प्रेजेंट है, तो पानी के साथ साथ नाइट्रेट्स, नाइट्राइट्स और अमाइनो एसिड भी ये प्लांट को सप्लाई करता है। और बदले में क्या मिलता है, क्योंकि भैया मैं अगर कुछ दे रहा हूं तो बदले में मुझे चाहिए ना, तो ये बैक्टीरिया प्लांट्स को क्या सप्लाई कर रहा है, नाइट्राइट्स कर रहा है, नाइट्रेट्स कर रहा है, अमाइनो एसिड सप्लाई कर रहा है, और बदले में क्या ले रहा है, in return gets energy in the form of carbohydrate. क्योंकि उस बैक्टीरिया को वहां पे रूट्स में रहने के लिए भी एक एनर्जी चाहिए, तो वो एनर्जी कहां से मिलेगा, तो ये क्या करता है, नाइट्रेट, नाइट्राइट्स और अमाइनो एसिड पास करता है रूट्स के थ्रू, कहां पे, प्लांट्स के अंदर, और प्लांट्स उसको एनर्जी बना के देता है और वो जिंदा रहते हैं। तो दोनों एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, म्यूचुअल रिलेशनशिप में रह रहे हैं। जैसे एक कपल होते हैं रिलेशनशिप में, एक फीमेल होती है, एक मेल होता है, तो मेल बाहर जाके नौकरी करता है, पैसे कमा के लाता है, और वो पैसे कमा के लाता है तब जाके ये जो फीमेल घर में रहती है वो आराम से खाना बनाती है और उसको खिलाती है। तो दोनों का एक तरीके से क्या हो रहा है, बैलेंस हो रहा है। यहाँ पे भी वही चीज हो रहा है कि रूट्स को, मतलब माफ करना, ये जो राइजोबियम है बैक्टीरिया, वो प्लांट्स को क्या सप्लाई कर रहा है, नाइट्रेट, नाइट्राइट्स और अमाइनो एसिड, और बदले में क्या ले रहा है, प्लांट से एनर्जी ले रहा है ताकि खुद जिंदा रह सके। तो इस रिलेशनशिप को बोलते हैं सिम्बायोसिस रिलेशनशिप। याद रखना, ये हमने पढ़ा भी है पहले भी कि बहुत सारे टाइप के रिलेशनशिप होते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो एक प्लांट के दूसरे प्लांट के ऊपर चढ़ के रहते हैं, बोलते हैं ना हॉस्टोरिकल, हॉस्टोरियल प्लांट्स, सकिंग प्लांट्स होते हैं ये सब। तो ये भी सिम्बायोसिस रिलेशनशिप है जो, जो कि मोस्टली कौन से प्लांट में, लेग्यूमिनस प्लांट में देखा जाता है, जैसे बीन्स, स्वीट पी जो वटाना जिसको मैंने बोला, सोयाबीन हो गया, ये सब टाइप के प्लांट्स के अंदर आपको ये बैक्टीरिया जो है यूजफुल बैक्टीरिया काम आ रहा है ना, तभी तो अच्छा है ना, क्योंकि अगर ये नाइट्रेट, नाइट्राइट्स और ये सब चीज अगर इस प्लांट को सप्लाई नहीं करेगा तो प्रोटीन नहीं बन पाएगा। प्रोटीन के लिए नाइट्रोजन बहुत जरूरी है, तो इसीलिए ये यूजफुल बैक्टीरिया बोल सकते हो आप, यूजफुल क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। अगला यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ईस्ट। तो ईस्ट क्या है, ईस्ट एक फंगस है, ये कोई बैक्टीरिया नहीं है। ईस्ट एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, लेकिन ये कौन से कैटेगरी का है, फंगस के कैटेगरी का है। एक हेटेरोट्रॉफिक फंगल माइक्रोब है। हेटेरोट्रॉफिक मतलब दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होता है, उसके बाद खुद का क्लोरोफिल पिगमेंट नहीं है कि धूप से एनर्जी बना ले, वैसा नहीं है, फोटोसिंथेसिस नहीं होता। ये हेटेरोट्रॉफिक फंगल माइक्रोब है और ये कहां ग्रो होता है, that grows on the carbon compound, जहां पे भी कार्बन कॉन्स्टिट्यूएंट ज्यादा प्रेजेंट होता है वहां पे वो ग्रो करता है, ठीक है। यूनिसेलुलर है, मतलब इसके अंदर बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट नहीं है, एक सेल प्रेजेंट होगा, यूनिसेलुलर फंगस है। इसका इस्तेमाल मेनली ब्रेड में होता है, आपने देखा होगा केक बनाने के लिए, ब्रेड बनाने के लिए, पाव बनाने के लिए, जो फ्लफी स्पॉन्जी चीजें होती है ना उसमें ईस्ट डाला जाता है, ठीक है। और इसके अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होता है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन बडिंग के थ्रू होता है। जो ये ईस्ट है ना, ये एक फंगस है, तो इसका रिप्रोडक्शन कैसे होता है, बडिंग के थ्रू, जो हमने शायद पहले आपको पढ़ाया है, मुझे याद नहीं है, जब ये चैप्टर हमने पढ़ाया था तो उसमें मैंने पूरा डायग्राम बना के बताया, तो वो चैप्टर जाके एक बार जरूर से देख लेना, ये वाला चैप्टर जब हमने डिटेल में पढ़ाया था, तो बडिंग क्या होता है ये आपको पता चल जाएगा। तीसरा जो यूजफुल हमारे लिए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो है एंटीबायोटिक। अब ये एंटीबायोटिक है क्या? तो एंटीबायोटिक्स एक ऐसा चीज है, अगर मैं बात करूं, ये मेनली एक्ट करता है बैक्टीरिया के अगेंस्ट में। मान लो हमारे शरीर में किसी भी कारणवश हार्मफुल बैक्टीरिया आ गए जो कि हमें बीमार कर रहे हैं, तो उस बीमार करने वाले बैक्टीरिया को ठीक करने के लिए या फिर एक लड़ने के लिए एंटीबायोटिक्स जरूरी होता है। तो हमारे शरीर में WBC, white blood corpuscles already एक सोल्जर के रूप में प्रेजेंट होते हैं जो हार्मफुल बैक्टीरिया से फाइट करते हैं, लेकिन कभी-कभी वो भी कमजोर पड़ जाते हैं, तो उसको ताकतवर बनाने के लिए हम लेते हैं एंटीबायोटिक्स। तो डॉक्टर के पास जब भी जाते हैं, बुखार वगैरह होता है, सर्दी खांसी होती है, तो वो हमें एंटीबायोटिक्स की गोली देता है और वो हम जैसे खाएंगे तो हमारे अंदर के जो डब्ल्यूबीसी है, व्हाइट ब्लड कार्पस्कल्स डब्ल्यूबीसी, वो जिंदा हो जाते हैं और एक तरीके से ताकतवर हो जाते हैं और हार्मफुल बैक्टीरिया से फाइट करते हैं और हरा देते हैं उनको, तब जाके हम लोग ठीक हो पाते हैं। करेक्ट है, यही चीज होता रहता है। तो एंटीबायोटिक्स भी जनरली दो टाइप के होते हैं, एक होता है ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स और एक होता है narrow spectrum antibiotics. Broad spectrum antibiotics वो एंटीबायोटिक्स होते हैं जो बहुत सारे बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। तो जैसे वाइड वैरायटी ऑफ बैक्टीरिया के ऊपर इनका काम चल जाएगा, बहुत सारे अलग अलग टाइप के बैक्टीरिया है, अब समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा टाइप का बैक्टीरिया है ये, किसकी वजह से बीमारी हो रही है, सीधा क्या ले लिया, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स ले लिया, वो खाओगे तो हर टाइप के बैक्टीरिया जो हार्मफुल है उसको वो मार देगा, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे एम्पीसिलिन हो गया, टेट्रासाइक्लिन हो गया। तो अगर डॉक्टर को समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा बीमारी है, कौन सा एंटीबायोटिक देना चाहिए, तो ये इसमें से एंटीबायोटिक दे सकता है वो, जिसकी वजह से जो हार्मफुल बैक्टीरिया है वो मर जाएंगे। लेकिन एक होता है नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, मतलब अगर आपको पता है कि भैया यही बैक्टीरिया है, ये वाला टाइप का ही बैक्टीरिया जो हार्मफुल है, तो उसी को अगर खत्म करना है, जब पैथोजेनिक Microbes डेफिनेटली पता होता है, डेफिनेटली नोन होता है, तो हम ये नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स देते हैं, जिसके एग्जाम, जिसके अंदर एग्जांपल आ जाता है पेनिसिलिन का। क्या आ जाता है? Penicillin. Penicillin is the example जो कि एक फंगस से बनता है, पेनिसिलियम। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछता है पेनिसिलियम। पेनिसिलिन और पेनिसिलियम के बारे में जरूर से अच्छे तरीके से शॉर्ट नोट्स वगैरह आते हैं तो अच्छे से पढ़ लेना। तो पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है जो पेनिसिलियम फंगस से बनता है, जो कि बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, बहुत ज्यादा यूज होता है ट्रीटमेंट करने के लिए, ठीक है। और एक और है एरिथ्रोमाइसिन करके एक एंटीबायोटिक्स होता है, इसका इस्तेमाल भी डॉक्टर्स बहुत सारे करते हैं। तो अच्छी तरीके से इसको स्टडी कर लेना। तो ये जो हमने पढ़ा ये क्या था? ये था यूजफुल, यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो हमारे लिए काम के हैं, जो हमारे लिए फायदेमंद है, जो बीमारी से लड़ते हैं, जो हमें ताकतवर बनाते हैं, जो हमें प्रोटीन देते हैं, ये सब टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म पढ़ लिया तो ऑब्वियसली ये क्या होंगे, हमारे लिए यूजफुल होंगे। अब हम लोग पढ़ेंगे हमारे लिए जो हार्मफुल है, यानी हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, यानी कुछ ऐसे भी होंगे भाई जो हमारे लिए अच्छे नहीं है। तो हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे that is harmful for us और डिसीज कॉजिंग, मतलब उसके वजह से अगर वो आ, हमारे अंदर आ गए तो उसके वजह से हमें क्या हो सकता है, बीमारियां हो सकती है। तो ऐसे कई सारी बीमारी है जैसे मैंने आपको कई बार एक्सप्लेन किया हुआ है स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर्स में भी, अगर एट स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा होगा तो आपको याद होगा वही सब चीजें। अगर आप अपने सिलेबस देखोगे तो बहुत सारी बीमारियों का जिक्र किया हुआ है, किसके वजह से होता है, कौन से वजह से होता है। लेकिन यहाँ पे और एक दो चीज मैं बताना चाहूंगा। एक फंगस है। अब फंगस क्या होता है, बहुत सारे अलग अलग टाइप के होते हैं। जैसे कि हम लोग कभी कभी ना रात का खाना जो होता है, जो फूड होता है ना, अगर मैं बात करूं तो रात का खाना हम सुबह सुबह खाते हैं। नॉर्मली अगर देखा जाए तो हम खाना खा रहे हैं, रात में खाना बच गया तो हम सुबह उसको खाएंगे, ऐसा वाला हम लोग रख देते हैं ऐसे ही। तो आपने नोटिस किया कभी कभी रोटी, आपने देखा है रोटी, अब रोटी जो है ना, कभी कभी रात की रोटी सुबह तोड़ना, तो तोड़ोगे ना उसमें धागे धागे जैसे स्ट्रक्चर दिखेगा, तो that is the thing but fungus. तो उसके अंदर वो फंगस आ गया। अब वो जो फंगस है अगर आपके शरीर में गया तो वो आपको बीमार कर सकता है, बहुत ज्यादा बीमार कर सकता है, और इससे फूड पॉइजनिंग वगैरह भी हो सकती है। तो बहुत सारी डिसीज हो सकती है। तो फंगस हो गए, फंगस कहाँ उगते हैं, जहां पे उसको मॉइस्चर मिले, जहां पे उसको कोई ऐसा खाने वाला चीज मिले, जैसे रोटी, पाव, ये सब चीज। अगर आप देखो पाव, पाव सुबह का पाव भी शाम को नहीं खाना चाहिए ऐसा कहा जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली उसमें ईस्ट वगैरह डाल के बनाया जाता है उसको, ठीक है। कुछ कुछ लोग अगले दिन खाते हैं उसको गर्म करके, लेकिन एक्चुअल में वो पाव के अंदर बहुत सारे हार्मफुल फंगस वगैरह ग्रो करने लगते हैं, जो कि अगर आप खाओगे तो हो सकता है बीमार पड़ जाओ। और इसके लिए कहा जाता है कि कभी भी आप अच्छा खाना, फ्रेश खाना, गर्म खाना खाओ, जिससे फंगस एंड हार्मफुल बैक्टीरिया के खत्म होने के चांसेस हो जाए और आप बीमार ना पड़ो। तो इसके लिए ये सब चीज कहा जाता है। फिर एक और बैक्टीरिया है हार्मफुल वाला, क्लॉस्ट्रीडियम। कभी कभी क्या होता है, फूड जो होता है ना, खाना जो बहुत ज्यादा बड़े लेवल पे होता है, जैसे कि मैरिज हो गया, शादी वगैरह की बात हो गई, बड़े लेवल पे होता है, कोई पार्टी हो गई, तो आपने देखा होगा कि खाना जो होता है ना एकदम बल्क में बनता है, बड़े बड़े लेवल पे बनता है। बल्क मतलब एक ही बार बड़े बड़े पतीले होती है, उसमें बन रहा है, बिरयानी बन रहा है, सब्जी बन रहा है, जो भी बन रहा है। तो अगर ज्यादातर जो बड़े बड़े लेवल पे जब खाना बनता है तो अक्सर ये देखा जाता है कि अगर फॉर एग्जाम्पल किसी भी एक पर्टिकुलर सब्जी में, किसी भी पर्टिकुलर, समझ लो एक कांदा है, अब बोलते हैं ना एक कांदा अगर खराब है तो वो कांदा कांदा उसके अंदर डाल दो तो पूरा खराब कर सकता है। तो ऐसे खराब फूड के अंदर क्लॉस्ट्रीडियम नाम का एक बैक्टीरिया डेवलप हो जाता है जो बाकी चीज को भी खराब कर सकता है, और ये लोग का रिप्रोडक्शन रेट काफी हाई होता है। जैसे मैंने बोला कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अपने आप को बहुत ज्यादा फास्ट तरीके से डिवाइड करते हैं, इनका जो ग्रोथ होता है बहुत ज्यादा फास्ट होता है, जिसके वजह से क्या होता है कि अगर मान लो कि इसमें से क्लॉस्ट्रीडियम जो बैक्टीरिया से अगर वो किसी भी किसी खाने में है और वही खाना आप खा रहे हो तो आपको क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा बीमार कर सकता है, आपका पेट खराब हो सकता है, डायरिया, डिसेंट्री, वॉमिटिंग एंड ऐसे कई अनगिनत और भी बहुत सारी बीमारियां जो है वो आपको लग सकती है। तो ये सब चीजें आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है कि बहुत सारे ऐसे हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं जो आपको नुकसान पहुंचाते हैं, तो ये आपको ना नुकसान पहुंचाए तो ये आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान से समझना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर है। तो ऐसे और भी कई सारी बीमारी अगर हम बात करें, एड्स हो गया बात करें, इन्फ्लुएंजा की बात करें, हेपेटाइटिस की बात करें, कॉलेरा, टाइफाइड, डिसेंट्री, ये सभी टाइप के बीमारियां जो होते हैं वो कहीं ना कहीं इन्हीं हार्मफुल बैक्टीरियाज की वजह से होती है, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से होती है, फंगस की वजह से होती है, या फिर हम बात करें वायरस की वजह से होती है। तो ये पूरा लिस्ट अवेलेबल है, हमने आपको पढ़ा रखा है, तो जाके हमारे लेक्चर्स भी देख सकते हो। ये तो था रिवीजन। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को हर एक चीज समझ में आ गया होगा कि यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है क्या और हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है क्या, दोनों में आप कैसे डिफरेंशिएट भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलो फिर इसी के साथ आज का लेक्चर मैं एंड करता हूं, क्योंकि यही हमारा मकसद था कि 20-25 मिनट के अंदर आपको ये चीजों को, इस चैप्टर को रिवाइज करा सकें। तो हमने इस चीज को फटाफट तरीके से रिवाइज करा लिया। अब आपकी बारी है, अब आपको अच्छे तरीके से इसको लर्न करना है। चीजें जो हमने ऑलरेडी पढ़ा रखी है उसको भी कॉन्सेप्ट से, कॉन्सेप्ट के हिसाब से समझना है और अच्छी तरीके से लर्न करके एग्जाम में आंसर्स लिख कर आने, ताकि अच्छे अच्छे मार्क्स आप लोग स्कोर कर सको। ठीक है, तो चलो फिर आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक करना, अच्छा अच्छा कॉमेंट्स जरूर से करना, क्योंकि आपके अच्छे लाइक्स और कॉमेंट की वजह से हमें एनर्जी आती है, मोटिवेशन आता है। एंड प्लीज अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को अपने जितने भी हो सके नौवीं के फ्रेंड्स तक शेयर कर देना। बताओ ऑलरेडी सब चीज पढ़ा रखा है, फिर भी आपके लिए मेहनत किया जा रहा है, रिवीजन कराया जा रहा है, ताकि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर सको। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन और चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.